हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? मैं Pushpanjali. देखिए, काफ़ी बारिश से पौधे बहुत खुश हैं और आप इस समय किसी भी पौधे की कटिंग लगा सकते हैं और बहुत आराम से चल जाएँगी। तो आइए चलते हैं, आपको बताते हैं कि कौन-कौन पौधे से कट, कटिंग से लग जाएँगे और कौन-कौन पौधे आपके बीज से भी उग जाएँगे। ये देखिए, हमने पर्पल हार्ट की कटिंग लगाई है और ये है वंडरिंग जू, दोनों को मिला के बहुत सुंदर ये गमला तैयार किया है। ये देखिए, बहुत प्यारा सा बीच में हमने हार्ट पर्पल लगाया है और किनारे किनारे वंडरिंग जू, और गमला भर जाएगा, बहुत बुशी, बहुत अच्छा लगेगा। आप इस समय लेंटाना की भी कटिंग लगा सकते हैं, बहुत अच्छा समय है। ये हमारा पौधा तो अभी अभी हमने इसको बाय किया है। और आप इस समय रेन लिली की भी और भी लिली की किस्में आती हैं, उनकी भी, उनके भी बल्ब लगा सकते हैं आसानी से, बहुत अच्छे से ग्रो भी हो जाएँगी और कुछ दिन में खिलने भी लगेंगे इसमें फ्लावर। और आप इसके अलावा क्रोटन की भी कटिंग लगा सकते हैं। आप टिप से चाहे इसको लेके कटिंग थोड़ा सा प्रूनिंग करके लगा दें, या फिर इसके किनारे से बेबी प्लांट निकलते हैं तो उसको भी लगा सकते हैं। इसी समय सिंगोनियम की भी आप किनारे से बेबी प्लांट अलग करके जड़ से लगा सकते हैं। ये देखिए, दो दो तीन तीन निकले रहते हैं। आप का पौधा अगर बुशी है तो आप किनारे से कोई भी बेबी प्लांट निकाल के अलग करके लगा सकते हैं, कभी ख़राब नहीं होगा क्योंकि बारिश के मौसम में सारे पौधे लग जाते हैं। इस समय ये भी ब्लैक मनी प्लांट या फिर स्वीट पोटैटो वाइन, इसकी भी कटिंग आप लगाएँ, बहुत जल्दी ग्रो हो जाएगी। आप इससे कई गमले और भी तैयार कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा प्लांट है ये, पर्पल कलर का बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। तो आप इसका, इसकी कटिंग लगाइए। और इस, ये देखिए हमने कटिंग लगा रखा है, थोड़ा और बड़ा, बड़े हो जाए तो हम इसको बड़े गमले में ट्रांसफ़र कर देंगे। ये देखिए, अभी छोटे छोटे हैं, अभी कुछ ही दिन पहले लगा। ये देखिए हमने कोलियस भी बीज से ग्रो किए हैं। इस समय आप कोलियस के बीज अगर ऐसे डाल देते हैं कोकोपीट में तो आराम से ग्रो हो जाएँगे। ये अजवाइन का भी प्लांट है, इसकी भी कटिंग आप लगा सकते हैं, बहुत ही जल्दी ये ग्रो हो जाएगी। और कई, ये देखिए हमने कटिंग से ही लगाया है। तो इस समय आप तुलसी के बीज भी उगे रहते हैं तो उसको भी आप ग्रो कर लें और किसी गमले में ट्रांसफ़र कर कर दें तो आपकी कई तुलसियाँ, तुलसी के पौधे बन जाएँगे। तो इस समय गुड़हल की भी कटिंग आप लगा सकते हैं। नीचे से राइस हस्क डाल के ऊपर से रेत या सैंड रख के या कोकोपीट रख के उसकी भी कटिंग लगा सकते हैं। गुलाब की भी कटिंग चल जाएगी इस समय। और आप इसको गुलाब प्रूनिंग करें तो इसकी कटिंग लगा दें तो आपके कई और भी गुलाब के पौधे तैयार हो जाएँगे। तो इस समय बारिश का ऐसा मौसम होता है कि कोई भी कटिंग लग जाती है। ये मोगरे का प्लांट है, इसकी भी कटिंग आप लगा सकते हैं। आप इसको किना, ये देखिए कलियाँ बन रही हैं। ये देखिए मेरा बेल वाला प्लांट है, रस्सी हमने लगाई है, ये चढ़ जाएगा। तो ये भी हमने कटिंग से ही लगाया है। तो इस समय आप मोगरे को भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। और अपराजिता ये है, इसमें कई बेबी प्लांट इसके बीज से आप ग्रो कर सकते हैं और कई प्लांट बना सकते हैं। तो अपराजिता को भी आप बीज से ग्रो करके कई गमले बना सकते हैं। ये देखिए हमने पर्पल हार्ट और मनी प्लांट दोनों मिला कर के ऐसे ही मिक्स करके आप गमले बनाएँ, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये एक गमला तैयार किया है ये भी। तो आप बारिश का फ़ायदा उठा के कई गमले तैयार कर सकते हैं और जेट प्लांट की भी कटिंग लगा सकते हैं इस समय। ये देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है ये गमला। ये बैंगनी और हरा, पर्पल और ग्रीन दोनों मिलके बहुत ही खूबसूरत गमला तैयार हो जाएगा। और इस समय आप मनी प्लांट और स्वीट पोटैटो वाइन देखिए साथ में हमने लगा दिया, ये भी बहुत खूबसूरत, दोनों का कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही खूबसूरत लगेगा। ये गमला ये भी तैयार हो गया है। ये देखिए हमने छोटे-छोटे विनका के प्लांट भी बीज से जो ग्रो हो गए हो गए थे, तो उसको भी लगाए हैं और कटिंग भी लगा रखी है। ये कोलियस की भी कुछ कटिंग है और कुछ कट, ये देखिए विनका की भी कटिंग है, उसको भी लगा दिया है। सब भी अभी बारिश के पानी से सब ग्रो हो जाएँगे। ये देखिए एक छोटी सी विनका की कटिंग यहाँ भी लगा रखी है, हाइब्रिड विनका। बहुत आराम से बारिश के पानी में एक तरह से ये फर्टिलाइज़र का काम करती है बारिश का पानी, तो उसमें आप ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए, ये हमने बल्ब से रेन लिली लगाई। ये देखिए कॉस्मस के पौधे भी हमने बीज से तैयार किए हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।